Welcome to S K Gyan study. आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि किस तरह आप trick se vargmul nikalna सीखिएगा। तो आज हम लोग जानेंगे कि ये जो चार अंक का अगर कोई संख्या दिया रहेगा या पाँच अंक का कोई संख्या दिया रहेगा या दो अंक का, तो उसको आप किस तरह आसानी से उसका वर्गमूल निकाल पाइएगा। जैसे यहाँ पर संख्या दिया गया है चौंतीस सौ इक्यासी, इसका हमें वर्गमूल निकालना है, तो कैसे निकालिएगा। तो देखिए क्या करना है, सबसे पहले इसके इकाई अंक को देखना है। यहाँ पर इकाई अंक एक है, यानी इकाई अंक किसका वर्ग करते हैं तो एक आता है। तो यहाँ पर इकाई अंक एक का वर्ग करते हैं तो एक आता है और नौ का वर्ग करते हैं तो एक आता है। ये हमने जान लिया कि इकाई अंक किसका वर्ग करने पर आता है। तो हमें एक और नौ के वर्ग करने पर इकाई स्थान एक आता है, उसको लिख लेंगे। उसके बाद इस दूसरे संख्या को काट देंगे, नहीं छोड़ देंगे। अब जो बच जाएगा उसे हम देखेंगे वो किसके वर्ग के नज़दीक है। तो यहाँ पर चौंतीस किसके वर्ग के नज़दीक है, तो यहाँ पर छत्तीस ज़्यादा हो रहा है, यानी पच्चीस, और कम वाला लेना है तो यहाँ पच्चीस न है तो पच्चीस के नज़दीक है, यानी कम वाला ही ले। छत्तीस आप सोच रहे होंगे कि सर छत्तीस भी नज़दीक है, लेकिन कम वाला हमको लेना है, यानी किसका वर्ग है तो पाँच का, तो दोनों में पाँच लिख देंगे। लिख दिए। अब क्या करना है कि इसको यानी जिससे जिसके नज़दीक होगा, किसका वर्ग है पाँच का, तो उसके अगली संख्या से उसी को गुना करना है। पाँच की अगली संख्या छः, इसको गुना करना है, तो हमें क्या आ गया तीस आ गया है। अब हमें क्या आ गया है तीस। अब देखना पड़ेगा तीस से चौंतीस छोटा है या बड़ा है। तीस से चौंतीस क्या है, छोटा है या बड़ा है। तो यहाँ पर मैंने देखा तीस से चौंतीस बड़ा है, तो तीस से चौंतीस बड़ा है तो यहाँ पर जो बड़ा होगा यानी इक्यावन और उनसठ जो बड़ा होगा वही उसका वर्गमूल होगा। यहाँ पर उनसठ बड़ा है, इसलिए चौंतीस सौ इक्यासी का वर्गमूल क्या निकल के आया उनसठ। आइए अगले प्रश्न में हम लोग देखते हैं। तो सबसे पहले क्या करना है, इकाई स्थान को लिख देखना है। इकाई स्थान को देखने के बाद हमें ये क्लियर करना है कि किसके किसके वर्ग करने पर इकाई स्थान चार आता है। तो सबसे पहले आप देखिए चार, दो का वर्ग जब करते हैं तब आता है इकाई स्थान चार, और जब आठ का स्क्वायर करते हैं तब आता है चार। अब क्या करना, अगली संख्या को छोड़ देना है। अब जो बच जाएगा उसको देखेंगे कि कितना लिखा है, नहीं सतहत्तर लिखा है। अब देखते हैं कि किसके वर्ग के नज़दीक है, तो चौंसठ, अठी अठी चौंसठ, नौ इक्यासी के नज़दीक क्यों नहीं लिखेंगे, क्योंकि छोटी संख्या लिखते हैं, तो अठी अठी चौंसठ, चौंसठ के नज़दीक है, यानी आठ दोनों साइड लिख देंगे। लिख दिए। अब जिसके वर्ग के नज़दीक होगा उसको लिखते हैं, उसके बाद उसकी अगली संख्या आठ की अगली संख्या नौ, इसको गुना करते हैं तो कितना आ गया? बहत्तर। अब देखेंगे इससे ये छोटा है या बड़ा, अगर बड़ा रहेगा तो बड़ा वाला होगा, अगर छोटा रहेगा तो इससे अगर छोटा रहेगा तो कौन होगा? छोटा वाला। यहाँ पर इससे बड़ा है यानी बहत्तर से सतहत्तर बड़ा है, इसलिए इसका आंसर अठासी आएगा। इस प्रकार आप आसानी से आप बना सकते हैं वर्गमूल। आइए हम इससे अलग कुछ उदाहरण लेते हैं जो पांच अंक का रहेगा, तब आप कैसे बनाइएगा। यहाँ पर मैंने पांच अंक का कुछ इस प्रकार उदाहरण लिया है, तो इसके हम इकाई स्थान को देखेंगे। इकाई स्थान पर क्या है? नौ है। अब किसका वर्ग करने पर इकाई स्थान नौ आता है? तो एक सात का आता है और एक तीन का आता है। तो पहले एक सात लिख लेंगे, एक तीन लिख लेंगे, लिख लिए। अब इसको तो हम कर दिए हैं, अब इसको काट देंगे, दूसरी संख्या को काट देंगे। अब जो बचेगा वो देखेंगे किसके वर्ग के नजदीक है। मैंने तो यहाँ पर नौ तक की लिखा है, लेकिन यहाँ पर आ गया चार सौ तिरपन। तो आपको कम से कम बीस तक का, कम से कम बीस बाईस तक का, यानी पच्चीस तक आपको याद रहना चाहिए वर्ग। यानी अगली ज़्यादा मोटे का निकालते हैं तब, अगर छोटा मोटा निकालते हैं तब तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर आप बड़े से संख्याओं का वर्गमूल निकालते हैं तो उसको याद रखना पड़ेगा कम से कम पच्चीस तीस तक। तो यहाँ पर देखिए चार सौ तिरपन किसके नज़दीक आ रहा है? तो चार सौ इकतालीस के नज़दीक आ रहा है। चार सौ इकतालीस किसका वर्ग है? तो इक्कीस का है, इक्कीस लिख देंगे, लिख दिए। अब देखिए चार सौ कितना बोले? इकतालीस, और किसको, किसका वर्ग था? तो इक्कीस का। इक्कीस की अगली संख्या बाईस में होती है, इसको आप गुना कर लीजिए। तो जब बाईस से गुना करते हैं तो आपको कितना आ जाएगा? तो गुना कर लीजिए, इक्कीस गुना बयालीस, इक्कीस गुना बयालीस यानी चार छः दो यानी चार सौ बासठ। अब जितना गुना करके आएगा उससे ये न छोटा है कि बड़ा है वो देखेंगे, तो इससे ये छोटा है तो छोटी वाला जो होगा वो उसका वर्गमूल होगा। यहाँ पर छोटा दो सौ तेरह है, इसलिए यहाँ पर वर्गमूल दो सौ तेरह हो जाएगा। इस तरह आप आसानी से इसका ट्रिक के हिसाब से बना सकते हैं। I hope कि आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा, और अच्छा लगा तो इससे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को लाइक करिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों, धन्यवाद।